26 फरवरी को Manish Sisodiya जब सीबीआई के ऑफिस जा रहे थे तो जब उन्होंने अपने उस दिन दिन की शुरुआत करी, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। सबसे पहले वो गए महात्मा गांधी के पास, उनके आगे जाके रोना गाना किया उन्होंने कि भारत देश में ऐसा हो रहा है, जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं उन लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। और सबसे बड़ी इसमें दोस्तों रोचक बात यह है कि बापू शराब के खिलाफ थे और Manish Sisodiya शराब के पक्षधर हैं। मीन्स इन्होंने क्या करा, दिल्ली में ज़्यादा से ज़्यादा लोग शराब पी सकें इसकी व्यवस्था करी। सबसे पहले जो उम्र थी वो 25 साल से घटा के इन्होंने 21 साल कर दी। जो ड्राई डे होते हैं, जिस दिन शराब नहीं मिलती है लोगों को, वो दिन इन्होंने 25 से 3 कर दी है। पहले 25 दिन तक मतलब जो ड्राई डे रहते थे वो 25 दिन रहते थे, बट इन्होंने उसको कर दिया 3। होलसेलर का कमीशन बढ़ा के 2% से 12% कर दिया। शराब में डिस्काउंट देने लग गए ताकि और, और ऐसी जगह, मंदिर, स्कूल, मस्जिद, इसके आसपास इन्होंने शराब की दुकानें खुलवाना चालू कर दी। तो ऐसा व्यक्ति जा रहा है किसके पास, महात्मा गांधी के पास अपना रोना रोने कि इस देश में ये हो रहा है, बापू के देश में ये हो रहा है, जबकि बापू शराब के खिलाफ थे और ये व्यक्ति शराब का पक्षधर था। मीन्स इसने शराब को घर घर तक पहुंचाने में, जो कॉलेज के बच्चे हैं और जो छोटे बच्चे हैं जिन्हें दूध पीना चाहिए कह सकते हैं, उन बच्चों तक इस व्यक्ति ने शराब पहुंचाई है। एक तरह से देखा जाए शराब सस्ती करके, ज़्यादा दुकानें खुलवा के। अब ऐसा व्यक्ति जा रहा है किसके पास, महात्मा गांधी के पास, कि आपके देश में और बापू के देश में ऐसा हो रहा है। फिर दोस्तों उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने भाई साहब ने फिर एक रोड शो किया, Manish Sisodiya जी ने रोड शो किया, कार्यकर्ता आए जिसमें अपनी स्पीच दी, जैसे कि एक फेयरवेल स्पीच दी जाती है ना, कोई बड़ा लीडर कोई बड़ा काम करता है उसके बाद जो चुनाव वुनाव जीतने के बाद, तो उस टाइप से इन्होंने एक भूमिका बनाई जिसमें इन्होंने क्या किया कि मैं हम अब जो मैं मेरे घर के लोग हैं उनका आप लोग ध्यान रखना, जो मैंने अच्छे काम किए उनको आप जारी रखना, और जो अरविंद Kejriwal जी काम कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप इस काम को जारी रखना, मैं 8-9 महीने के लिए जेल जा रहा हूँ। अब दोस्तों इतना कॉन्फिडेंस क्या बताता है, पहले से कोई बात क्लियर नहीं थी, यह था कि हाँ गिरफ्तार होने वाले हैं, बट इनको ये चीज़ पहले से ही पता थी कि आज मेरे पास किसी भी सवाल के जवाब नहीं रहेंगे, अल्टीमेटली मुझे गिरफ्तार किया जाएगा, और वही हुआ। क्योंकि दोस्तों ये कॉन्फिडेंस यही बताता है, इनका जो कॉन्फिडेंस है, इन्होंने रोड शो किया था जिसमें इन्होंने कहा था कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा और मैं 8-9 महीने तक जेल में रह सकता हूँ। तो ये जो इनका कॉन्फिडेंस है वो यही बताता है कि जो इन्होंने पहले भविष्यवाणी की थी वो बिल्कुल सही होगी। और उस दिन गए ये सीबीआई ऑफिस, उस समय पूछताछ हुई 6-7 घंटे की, उसके बाद इन्हें अरेस्ट कर लिया गया। इनको ये बात पहले से पता थी। अब दोस्तों सबसे पहले हम थोड़ा ये समझ लेते हैं कि ये जो टोटल केस हुआ है कितने दिन में हो गई चीज़ें ये, और कितना समय लगा Manish Sisodiya को जेल जाने तक, केस कब हुआ था, फिर उसके बाद क्या भूमिका बनी, किस तरीके से इन पे कार्रवाई हुई, ये सारी चीज़ें हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे कि इन पे केस कौन सी तारीख को हुआ था। ठीक है, सत्रह अगस्त 2022 सीबीआई ने आबकारी नीति में सिसोदिया तेरह अन्य लोगों के खिलाफ एफआईआर की एलजी वीके सक्सेना ने जांच के आदेश दिए। सत्रह अगस्त 2022 को एफआईआर हुई थी। दिल्ली के एलजी जो कि वीके सक्सेना थे, उन्होंने जांच के आदेश दिए। फिर 19 अगस्त को क्या होता है, सीबीआई ने Manish Sisodiya और आपके तीन अन्य सदस्यों के आवास पर छापा मारा। सत्रह को केस हुआ, दो दिन बाद Manish Sisodiya और तीन अन्य आम आदमी पार्टी के नेता उनके घर पे छापा मारा गया। फिर बाईस अगस्त को ईडी सीबीआई से मामले की जानकारी लेती है। फिर ईडी के पास जाता है केस, ईडी सीबीआई से मामले की जानकारी लेती है, मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज करती है। तीस अगस्त सिसोदिया के पीएनबी में बैंक लॉकरों की तलाशी ली गई। सत्ताईस सितंबर आप प्रवक्ता विजय नायर गिरफ्तार। आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता विजय नायर को गिरफ्तार कर लिया गया। अट्ठाईस सितंबर ईडी ने कथित दिल्ली शराब घोटाले के आरोपों में शामिल शराब कारोबारी समीर महेंद्रू को गिरफ्तार किया, जो एक बड़े शराब का कारोबारी जिनका Manish Sisodiya के साथ कुछ लेन देन था, काफ़ी चैट्स थी, आपसी संपर्क में थे ये लोग जब शराब नीति का ड्राफ्ट बन रहा था, तो वही एक शराब कारोबारी उसको गिरफ्तार किया गया। 16 अक्टूबर सीबीआई ने Manish Sisodiya से पहली बार नौ घंटे पूछताछ की। 17 अगस्त को एफआईआर होती है। सोलह सोलह अक्टूबर को सीबीआई ने Manish Sisodiya से पहली बार कंटिन्यू नौ घंटे तक पूछताछ हुई इनसे। उन्होंने दावा किया था कि पूछताछ के दौरान उन पर आम आदमी पार्टी छोड़ने का दबाव बनाया गया। अब दोस्तों इसमें Manish Sisodiya ये दावा कर रहे हैं कि जब 16 अक्टूबर को 9 घंटे की पूछताछ हुई तो सीबीआई ने यह दबाव बनाया कि आप आम आदमी पार्टी छोड़ दें और भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाएं, ऐसा कहना है Manish Sisodiya का। अब सो दोस्तों हम बात करते हैं Manish Sisodiya की कि क्या पॉलिटिकली क्या इतने ये मजबूत है कि कोई पार्टी इन पे ये दबाव बनाएगी कि आप आम आदमी पार्टी छोड़ के हमारी पार्टी में आए। सबसे पहली बात, जो आखिरी विधानसभा चुनाव था, इनकी जो सीट थी वहाँ से ये हार गए थे। कोई इनका पॉलिटिकल कोई ऐसा कैरियर नहीं है, ना इनके पास कोई ऐसा बेस है। आम आदमी पार्टी में है, वहाँ पे सारे डिपार्टमेंट संभालते हैं। जैसे मनमोहन सिंह थे, कोई उनका कोई बेस नहीं था, सिर्फ वो ये थे कि एक पार्टी ने उनको प्रमोट किया है। वैसे ही Manish Sisodiya हैं कि जो ऑफिस के कार्य हैं वो सब देखते हैं, और क्योंकि Kejriwal के राइट हैंड कह सकते हैं, जब से वो आंदोलन में जुड़े हुए थे उस समय से इनके साथ जुड़े हुए हैं, तो वो उस कारण इनको इतने सारे विभाग मिले हुए हैं। बाकी कोई ऐसा, कोई ऐसी छवि नहीं है अलग से कि इनको अगर पार्टी अपने पास ले लेगी तो कई वोट्स आ जाएंगे। खुद अपनी सीट हार गया था जो व्यक्ति, उसको कोई पार्टी क्यों प्रेशर करेगी आप अपनी पार्टी में आने के लिए। तो सबसे पहली बात तो ये गलत साबित होती है। और 16 अक्टूबर को ये इन्होंने बात बोली थी। फिर क्या होता है दोस्तों, 10 अक्टूबर को सीबीआई ने अभिषेक बोइनपल्ली को गिरफ्त का गिरफ्तार किया। वह दक्षिण भारत के शराब कारोबारी की पैरवी कर रहा था।
दस अक्टूबर को पच्चीस नवंबर, सीबीआई ने सात लोगों के खिलाफ चार्जशीट पेश की, इसमें सिसोदिया का नाम शामिल नहीं था। फिर 25 नवंबर को सीबीआई ने एक चार्जशीट पेश की जिसमें इनका नाम नहीं था। 30 नवंबर, Manish Sisodia के करीबी अमित अरोड़ा, Manish Sisodia के काफ़ी करीबी माने जाते हैं, अमित अरोड़ा को गिरफ़्तार किया गया था। ईडी ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री, अब आपको याद होगा दोस्तों, तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं चंद्रशेखर राव, वो कितनी तारीफ़ करते थे अरविंद Kejriwal की, जो ये अलग अलग मॉडल्स जो वो क्लेम करते रहते हैं, एडवर्टीजमेंट करते रहते हैं, उनके स्कूलों में आ रहे हैं, उनके हॉस्पिटलों में आ रहे हैं, मोहल्ला क्लिनिक कर रहे हैं। तो ये इतना जो ये रिश्ता क्या कहलाता है उस समय हमें समझ नहीं आता था ना, वो ये कारण था कि जो ईडी ने क्या है, ईडी ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी एलसी कलवंतुकुला कविता को नामजद किया। मतलब ये जो डील हुई थी इसमें कहीं ना कहीं ये जो केसीआर वाला फार्मूला है वो उनकी बच्ची का कुछ लेन देन है इनसे, ठीक है। चौदह जनवरी 2023 डिप्टी सीएम सिसोदिया के ऑफिस पर रेड, कंप्यूटर जब्त किए गए। चौदह जनवरी को क्या होता है कि इनके ऑफिस पर रेड होती है और जो कंप्यूटर रहते हैं उन सबको जब्त कर लिया गया। उन्नीस फरवरी सीबीआई ने सिसोदिया को पूछताछ के लिए बुलाया, लेकिन वह नहीं गए। सीबीआई ने सिसोदिया को पूछताछ के लिए बुलाया था, हो सकता है उन्नीस फरवरी को गिरफ्तारी हो जाती, पर ये गए नहीं, लेकिन वह नहीं गए, कोई और तारीख पर पूछताछ की बात कही। फिर उस समय कोई और तारीख उन्होंने मांगी, जब तक तैयारी कर ली, क्योंकि पता था कुछ जवाब देने के लिए है नहीं। सोलह अक्टूबर को नौ घंटे पूछताछ हुई थी। उसके बाद फिर छब्बीस फरवरी को पूछताछ के लिए सिसोदिया सीबीआई ऑफिस पहुंचे। जो मैं बात कर रहा था कि जब वो सीबीआई ऑफिस पहुंचे तो पहले ही पहले ही वो सब अपनी कमिटमेंट करके चले गए थे कि मैं नौ महीने तक जेल में रहूंगा, अरविंद Kejriwal जी आप बहुत अच्छा काम करते रहना, हमारी जो दिल्ली है और हमारे देश के लिए ऐसे ही काम करते रहना, ये सब जो फेयरवेल स्पीच टाइप की देखे गए। यहाँ उनसे आठ घंटे सवाल जवाब किए गए। छब्बीस फरवरी को आठ घंटे पूछताछ हुई है, इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। ठीक है दोस्तों, तो अरविंद Kejriwal का एक तरह से राइट हैंड कहा जा सकता है Manish Sisodia को। और एक सत्येंद्र जैन जो आज से साल भर पहले ही जिन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, वो भी एक अच्छे डिपार्टमेंट संभालते थे। अब दोस्तों पहले सत्येंद्र जैन के पास सात से आठ मंत्रालय थे, टोटल तैंतीस मंत्रालय हैं, जिसमें से सात से आठ जो मंत्रालय हैं वो सत्येंद्र जैन संभाला करते थे और Manish Sisodia अठारह मंत्रालय थे इनके पास, तैंतीस में से अठारह। और जब से सत्येंद्र जैन गिरफ्तार हुए थे तो सत्येंद्र जैन से कोई इस्तीफा नहीं लिया गया था, बट उनके जो मंत्रालय हैं वो किसको दे दिए गए थे, Manish Sisodia को। तो अरविंद Kejriwal और Manish Sisodia, बस ये दो ही लोग थे जो दिल्ली की पूरी सरकार को जो अलग-अलग डिपार्टमेंट है उनको संभाला करते थे, संभाला अभी तक कर रहे थे। तो अब क्या हुआ दोस्तों, Manish Sisodia भी गिरफ्तार हो गए और सत्येंद्र जैन आज से साल भर पहले गिरफ्तार हो गए, पर उनसे इस्तीफा आज तक नहीं लिया गया था।
आप इस बात को नोट कर सकते हैं, ध्यान आप मतलब सोचने पे मजबूर कर सकती कि एक व्यक्ति जो साल भर से जेल में है, लगभग नौ दस महीने के आसपास है, नौ दस महीने से जो व्यक्ति जेल में है, उससे आज तक कोई इस्तीफा नहीं लिया गया, ठीक है। और Manish Sisodiya जैसे ही गिरफ्तार होता है, कब होता है? छब्बीस फरवरी को। अट्ठाईस फरवरी को अरविंद Kejriwal जी ने Manish Sisodiya और सत्येंद्र जैन दोनों से इस्तीफा ले लिया। एक व्यक्ति सत्येंद्र जैन, साल भर से कोई इस्तीफा नहीं चल रहे हैं, अभी भी मिनिस्टर है वो, था अभी तक। और जैसे ही Manish Sisodiya गिरफ्तार होते हैं, दो दिन के अंदर, सिर्फ दो दिन के अंदर दोनों से इस्तीफा ले लिया गया। अब किसी नए व्यक्ति को दी जाएगी जिम्मेदारी। तो दोस्तों कहीं ना कहीं मुझे जो एक शक हो रहा है और बहुत से लोगों को ये बात पता पड़ती होगी कि कहीं ना कहीं Manish Sisodiya का आम आदमी पार्टी में बड़ा कद था, क्योंकि इतने डिपार्टमेंट संभालते थे और जो बड़े-बड़े डिसीजन होते थे, डिसीजन मेकिंग में भी कहीं ना कहीं संदीप, Manish Sisodiya का, सॉरी संदीप, कहीं ना कहीं Manish Sisodiya का ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रहने लग गया होगा, जो शायद अरविंद Kejriwal को अच्छा नहीं लगता होगा। और अरविंद Kejriwal जो है ना, हमने देखा काफ़ी सेफ, सेफ गेम खेलते हैं। हमने कोई अभी तक उनका किसी भी उसमें ऐसा कोई नाम नहीं सुना है, काफ़ी सेफ। उनके आसपास के लोग भ्रष्टाचार में जा रहे हैं, कोई उनको छोड़ के चला जाता है, उन पे कई इल्ज़ाम लग जाते हैं, बट काफ़ी सेम गेम खेलते हैं। वो जो कुछ कानून भी उनको कुछ अलग-अलग एलजी से पास करवाने रहते थे ना, तो उसमें खुद के साइन नहीं करते हैं, अभी तक नहीं करते थे। तो एलजी ने ये बात नोट करी, फिर एलजी ने भी यही कहा कि अब आप अगर अरविंद Kejriwal जी किसी भी कोई भी डॉक्यूमेंट अगर कुछ, कुछ भी उन्हें कोई भी कानून पास करवाना कुछ में, उसमें अरविंद Kejriwal के साइन होने चाहिए। तो ये भी एक पॉइंट है इसका। तो कहीं ना कहीं अरविंद Kejriwal को या तो बहुत फ़ायदा ही हो जाएगा इससे, या बहुत नुकसान हो जाएगा, क्योंकि अब उन्हें बहुत सी चीज़ें संभालनी पड़ेंगी, नए व्यक्तियों को लाना पड़ेगा और बड़े-बड़े डिपार्टमेंट किसी नए व्यक्ति को देना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। और हर व्यक्ति पे विश्वास भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि कौन आज इस पार्टी में है, कल किस पार्टी में चला जाए। तो Manish Sisodiya थे, वो काफ़ी कहीं ना कहीं इनसे बहुत लंबे समय से इनके साथ जुड़े हुए थे। तो अब ये देखो हो भी सकता है, क्योंकि राजनीति में सब संभव है, राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। जो हमें दिखता है वो होता नहीं है और जो होता है वो हमें दिखता नहीं है। अरविंद Kejriwal जी उस दिन तो काफ़ी आके कि Manish Sisodiya ने बहुत अच्छा काम किया सारी चीज़ें, बट वो शराब नीति पे कभी कुछ नहीं बोले कि उन्होंने कोई इसमें गफला नहीं किया, इस बात को कभी नहीं बोले, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है कि एक दिन तो इन्होंने खूब हो हल्ला मचा, आज सारी चीज़ें नॉर्मल हो गई। आज क्या किया, इस्तीफ़ा ले लिया और वो चीज़ें बहुत स्मूथ हो गई, ठीक है। अब उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है कि हाँ ये गए भैया, साल साल भर के लिए कम से कम जेल में गए, तो अब किसी नए व्यक्ति को लाएंगे, जब तक उस व्यक्ति का कद भी गिर जाएगा, ठीक है। एक लंबे समय हो जाता है तो फिर बहुत सी चीज़ें भूल जाती, कोई और नया व्यक्ति आएगा जिसे नई जिम्मेदारी देंगे, हो सकता है वो अच्छा काम कर दे, तो उस समय उनकी क्या स्थिति रहती है वो जबकि जब देखना पड़ेगी।
कितने दिन के लिए गए, ऐसा अब कुछ भी पहले से कहना कुछ भी संभव नहीं है। अभी तो पाँच, Manish Sisodiya आठ नौ महीने का बोल रहे हैं कि आठ नौ महीने कम से कम मैं जेल रहूँगा। अब उसके बाद कितना लंबा समय होता है, क्या होता है, वो बात की बात हो जाती है। बाकी ठीक है, जेल में अब अरविंद Kejriwal, अब आज क्या हुआ ना कि सुप्रीम कोर्ट गए लोग। सुप्रीम कोर्ट में ये लोग क्या, कौन था इनका वकील? अभिषेक मनु सिंघवी, जो कौन है? कांग्रेस का नेता है। कांग्रेस वैसे तो इसका विरोध कर रहे हैं मतलब इनके विरोध में है आम आदमी पार्टी के कि Manish Sisodiya इन्होंने भ्रष्टाचार किया है, बहुत गलत काम किया है ऑफिशियली, बट उनका एक नेता कोर्ट में उनके लिए लड़ रहा था, ठीक है। उसने किस लिए गए कि सीबीआई ने जो करा है, जो केस है, इसको वापस लो, जमानत के लिए नहीं कि केस ही वापस लेने के लिए गए। और इसके अभिषेक मनु सिंघवी ने लड़ा अपने बाद, हालांकि कोर्ट ने खारिज कर दिया कि आप छोटी जो हम हमारे पास नहीं आ सकते, पहले आप दिल्ली कोर्ट जाएं, दिल्ली का जो हाई कोर्ट है। आप दिल्ली में रहते हैं, इसका मतलब यह नहीं कि आप कुछ भी होगा तो सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, आप पहले दिल्ली हाई कोर्ट में जाएं, वहाँ पर जाकर अपील करें। तो ये ऐसी बात है दोस्तों। अब कोर्ट ने तो खारिज कर दिया है, कुछ होना करना है नहीं, उनको भी बात समझ आ गई है। बट इसमें कांग्रेस का दोहरा चरित्र हमें देखने को मिलता है कि एक तरफ तो कांग्रेस विरोध करती है, क्या विरोध करती है कि आम आदमी पार्टी भ्रष्ट पार्टी है, इन्होंने इतना पैसा हमने केस किया था, हमारी वजह से ये सब चीज़ें उजागर हो रही हैं। और दूसरी तरफ उनका एक बड़ा नेता अभिषेक मनु सिंघवी कोर्ट में उनकी पैरवी करता है। अब इससे बड़ा दोगलापन और क्या हो सकता है? या तो अभिषेक मनु सिंघवी कांग्रेस पार्टी में नहीं है, ठीक है। अब ये दोगला चरित्र क्या दर्शाता है पता नहीं, अब कुछ भी नहीं कह सकते इसमें कि एक तरफ तो आप विरोध कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपकी पार्टी का एक बड़ा नेता वहां पर जाकर उसकी पैरवी कर रहा है सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। सारी चीज़ें सामने के सामने हमें दिख ही रही हैं। और अब दोस्तों क्या होता है कि बाद में पता पड़ेंगी चीज़ें, क्या बड़े गेम हो रहे हैं इसमें कि Manish Sisodiya को जानबूझ के फंसाया गया है। और अगर Manish Sisodiya ज़्यादा उलझे और अगर उन्होंने अरविंद Kejriwal का इसमें इन्वॉल्वमेंट बता दिया किसी भी रूप में, वैसे तो मुश्किल लग रहा है इस टाइप की बातें कुछ हो जाएंगी, बट अगर अरविंद Kejriwal का नाम आता है तो आम आदमी पार्टी ख़त्म हो जाएगी, इतना तो मैं कह दूं आपसे। और अगर अरविंद Kejriwal खेल जाते हैं चीज़ों से, इन लोगों को डील कर लेते हैं, तो वो अच्छा रहेगा। पर दोस्तों एक इसमें पता है सुप्रीम कोर्ट में एक इनके पक्ष में गई आम आदमी पार्टी के कि इन्होंने क्या करा कि जो भी Manish Sisodiya से पूछताछ होगी, जो भी सारी चीज़ें होंगी, वो कैमरा रहेगा उसके ऊपर, मतलब ये लोग देख सकते हैं, वो सब कैमरे की देख रेख में होंगी चीज़ें। मतलब जो भी Manish Sisodiya के साथ जो भी जांच पड़ताल होगी, जो भी उनसे मिलेगा, सारी चीज़ें होंगी, वो कैमरे की देख रेख में होंगी। अब इस बात से दोस्तों सबसे बड़ा जो मुझे लग रहा है इसमें जो चीज़ है, कहीं ना कहीं अरविंद Kejriwal Manish Sisodiya पे निगाह रखना चाहते हैं निगाह रखने से मतलब है कि किससे मिल रहे हैं, कुछ अलग खिचड़ी तो नहीं पक जाएगी इनसे, बीजेपी के साथ तो नहीं मिल जाएँगे, क्योंकि भ्रष्टाचार तो हुआ है। और अगर Manish Sisodiya पे बात आती है तो वो कब तक जेल में रहेंगे या कब तक, इससे तो अच्छा वो गवाह बन जाएँगे और जो भी सामने बातें होंगी उनको रख देंगे। अब भ्रष्टाचार तो बहुत दबा के हुआ है, पंजाब इलेक्शन में भी उन रुपयों का यूज़ हुआ होगा, सारा पैसा कोई Manish Sisodiya ने तो खाया नहीं है, उसके अलावा भी बहुत सारे लोग हैं, सब मिली जुली कहानी है। बट अभी सारी जो, क्योंकि सारा लेन देन, सारी बातचीत जो बड़े बड़े शराब व्यापारियों से हुई थी, जो सारी डीलिंग थी, वो कौन देख रहा था? वो देख रहा था Manish Sisodiya. इसलिए Manish Sisodiya अभी मुख्य आरोपी इसमें बनाया गया है। अब जब जांच होंगी, सारी चीज़ें पता पड़ेंगी, उसके बाद आने वाला टाइम हमें बताएगा कि क्या हो, होगा इसमें। वैसे अब आम आदमी पार्टी को तो कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि मनीष सिसोदिया मनीष सिसोदिया एक संभालते थे बड़े बड़े डिपार्टमेंट, बट कोई उनकी वजह से ऐसा नहीं है कि अगर वो चले गए या वो नहीं रहेंगे तो वोट में कोई फ़र्क पड़ जाएगा, इतनी बड़ी छवि नहीं है वो। तो ये सारी चीज़ें। अब दोस्तों एक जो बहुत बड़ी खबर है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, आपने देख भी ली होगी अभी तक, मैं आशा करता हूँ। भोपाल उज्जैन ट्रेन ब्लास्ट दोस्तों, जो आज से आज से लगभग छः दो हज़ार सत्रह में हुआ था भोपाल उज्जैन ट्रेन ब्लास्ट, सात आतंकियों को फांसी की सज़ा दे दी गई है। बहुत अच्छा फैसला हुआ है। एक दोषी को उम्र कैद भी हुई है, एक का एनकाउंटर हो चुका है, पाँच साल बाद मिला इंसाफ। 2017 में हुआ था दोस्तों ये। काफ़ी इन लोगों ने क्या किया था कि ये जो सात को जो सबसे पहले जिन सात आतंकवादियों को फांसी हुई उनके नाम पढ़ लेते हैं। आतंकी मुजफ्फर, मोहम्मद दानिश, सैयद मीर हुसैन, आसिफ इकबाल रॉकी, मोहम्मद फैज़ल, गौरी मोहम्मद खान, मोहम्मद अजहर। दोस्तों लखनऊ की एनआईए कोर्ट ने 2017 में हुए Bhopal Ujjain passenger train blast case के सात दोषियों को फांसी और एक को उम्र कैद की सजा सुनाई है। मंगलवार रात करीब आठ बजे यह फैसला आया है। अभी लगभग जब ये वीडियो बन रहा है उससे छः से सात घंटे पहले यह फैसला आया है। उस वक्त कोर्ट में आठों आतंकी मौजूद थे। ट्रेन ब्लास्ट में कुल नौ आतंकी शामिल थे, जिसमें से एक का एनकाउंटर हो चुका है। इनमें से एक का पहले ही एनकाउंटर हो गया है, बात ठीक। इन्हें फांसी की सज़ा, जिनके नाम हम बात कर चुके हैं। एक आतंकी था जो मुठभेड़ में मारा गया था, सैफुल्ला करके था। और दोस्तों ये लोग क्या करते थे ना, जो जिनको फांसी की सज़ा हुई है, जाकिर नाइक का वीडियो दिखाकर युवाओं को उकसाते थे। ठीक है, आतंकवादी एनआईए कोर्ट ने, एनआईए को, एनआईए ने कोर्ट में पेश की अपनी रिपोर्ट में नौ आतंकियों पर देश के खिलाफ युद्ध छेड़ने, देश के खिलाफ युद्ध छेड़ने, जिहाद, आतंकी गतिविधियों के लिए धन, विस्फोटक और हथियार जुटाने के आरोप लगाए थे। और इनके सबूत भी दिए गए हैं, कोर्ट के आगे रखे गए हैं, जब भी कोर्ट ने इन लोगों को फांसी की सज़ा सुनाई है। जांच एजेंसी ने, जांच एजेंसी ने बताया था कि ये लोग जाकिर नाइक का वीडियो दिखाकर युवाओं को जिहाद के लिए उकसाते थे।
बिल्कुल सही कहा है किया है कोर्ट ने कि ऐसे लोगों को तो दोस्तों फांसी ही हो जानी चाहिए, क्योंकि ये लोग कभी भी एक छुपे हुए तरीके से कहीं बम ब्लास्ट कर देंगे, धोखे से कुछ भी गलत काम कर देते हैं। अब ट्रेन में दोस्तों बम ब्लास्ट किया था इन्होंने मतलब कितनी अफरा तफरी मच जाती, कुछ लोगों को तो उसमें बहुत गहरी चोट आई थी। इस केस में 21 मार्च 2018 को आरोप तय किए गए थे। शुक्रवार यानी 24 मार्च को एनआईए कोर्ट के जज विवेकानंद शरण, जो जज हैं, शुक्रवार यानी 24 फरवरी को एनआईए कोर्ट के जज विवेकानंद शरण त्रिपाठी ने आरोपियों को दोषी ठहराया था। इसी 24 फरवरी को एक आतंकी मुठभेड़ में मारा गया था। कब हुआ था ब्लास्ट? 7 मार्च 2017 को। ठीक है, तो दोस्तों काफ़ी इसमें बहुत सारे लोग थे जिनको काफ़ी गहरी चोट आई थी और अभी तक वो चोट रह गई हैं क्योंकि बम विस्फोट हुआ था। तो दोस्तों एक ये खबर है, अब जो उस समय जो लोग थे उनके इंटरव्यू देखेंगे तो आप वाकई सहम जाएँगे कि इस तरह से चीज़ें होती हैं और एकदम से सामने आ जाती हैं। कई बार ऐसी सिचुएशन कि कोई व्यक्ति ट्रेन से जा रहा है और अचानक ब्लास्ट हो जाता है, मतलब बहुत दर्दनाक रहता है, रूह काँप जाती है इस टाइप की चीज़ें सुन के कि उस समय क्या बीतती होगी, लोग बिछड़ जाते होंगे एक दूसरे से, एकदम हबड़ हड़बड़ी मच जाती है। तो इस टाइप की चीज़ें होती हैं। तो सही नहीं हुआ ये और उन लोगों को फांसी दे दी गई, ये सही हुआ है। अब दोस्तों एक और जो खबर आ रही है, दो दिन पहले कश्मीरी पंडित की हत्या करने वाला ढेर हो गया है। दोस्तों आज से दो दिन, दो तीन दिन पहले हमने खबर, एक दर्दनाक खबर सुनी थी जिसमें हमें पता पड़ा था कि एक कश्मीरी पंडित को मार दिया गया। अवंतीपोरा में सोमवार रात से जारी मुठभेड़ खत्म, दो आतंकी मारे गए, एक जवान शहीद हुआ है। दोस्तों एक जवान शहीद हुआ है, काफ़ी दर्दनाक बात है। कश्मीर में अवंतीपुरा के पाडगामपोरा इलाके में सेना और आतंकियों के बीच सोमवार से रात रात से चल रही मुठभेड़ खत्म हो गई। मंगलवार दोपहर तक सेना ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया। पुलिस ने मारे गए आतंकियों के पास से हथियार और गोला बारूद समेत आपत्तिजनक सामग्री बरामद की है। बाकी आतंकियों की तलाश अभी भी चल रही है। तो दोस्तों जो टारगेट किलिंग हुई थी, मारा गया था कश्मीरी पंडित को, उसका बदला ले लिया गया। हालांकि दुख की बात यह है कि हमारा एक जवान भी उसमें शहीद हो गया है। तो काफ़ी दर्दनाक खबर दोस्तों, इस टाइप की चीज़ें अभी भी हो रही हैं, जान के बड़ा ख़राब लगता है, पर अब क्या कर सकते हैं, सिचुएशन ऐसी है। पहले से तो कहीं अच्छी सिचुएशन हो गई है, जो पहले एक टाइम था कि लाखों कश्मीरी पंडितों को मार के भगा दिया गया था और सरकार ने कुछ भी नहीं किया था। कम से कम उससे तो बेहतर स्थिति में आज हम आए हैं। हालांकि अभी भी हमारा नुकसान हो रहा है, बेकसूर जाने जाती हैं, पर उससे बेहतर स्थिति में आए हैं और हम ये आशा करते हैं कि इससे भी बेहतर स्थिति में आए और कश्मीर में खुशहाली आए। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं और बाकी फिर मिलते हैं कल हम।